हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों आज हम बात करेंगे कि यूएस यानी कि यूनाइटेड स्टेट्स एक superpower kaise bana, इस देश ने ऐसी कौन सी चीज़ें की जिसकी वजह से आज वो दुनिया के ऊपर एक तरीके से राज कर रहे हैं। पूरा ट्रेड इनके द्वारा कंट्रोल किया जाता है, पूरी दुनिया के अंदर इनकी करेंसी चलती है, डायरेक्टली या तो इनडायरेक्टली पूरे world politics को ये कंट्रोल करते हैं। सारे देशों को भी यानी कि उनकी जो इंटरनेशनल मूव्स है उनको भी अमेरिका उसके ऊपर नज़र रखता है, उनको कंट्रोल करता है और पूरे दुनिया के ऊपर अपना दबदबा इन लोगों ने बना के रखा है। तो ये उनको कैसे पॉसिबल हुआ, कैसे ये पॉसिबल हुआ उनको कि ये आज दुनिया का सबसे ज़्यादा सधन देश है, यानी कि सबसे ज़्यादा पैसा है उनके पास, सबसे बड़ी आर्मी उनके पास है, सबसे ज़्यादा एडवांस वेपन्स उनके पास है। तो ये सब कुछ उन्होंने कैसे अचीव कर लिया, इसके बारे में आज हम बात करेंगे दोस्तों। लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं, ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस देखना आप पसंद करते हैं तो इंतज़ार किस बात का कर रहे हैं दोस्तों, जल्दी से जल्दी इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए जिसका नाम है Sahi Jawab. नीचे दिए गए बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल ना भूलिएगा ताकि हमारे नए वीडियो का अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये सारी कहानी तब से शुरू होती है जब एक्चुअली यूएस बना। तो USA के पास एक सबसे बुनियादी जो फ़ायदा मिला उनको वो ये था कि उनके पास बहुत ही बड़ा भूखंड उन्हें मिल गया था। तो ये जो सारे अमेरिका के पॉपुलेशन है वो एक्चुअल अमेरिकन है ही नहीं, ये सारे लोग जो है वो माइग्रेंट है, कोई यूरोप से आया है, कोई और कहीं से आया है, कोई रशिया से आया है, तो ये सारे माइग्रेंट्स हैं। और जो लोग वहाँ पर एक्चुअली रहते थे, जो रेड इंडियंस, उन्होंने उनको थोड़ा सा अपोज करने की कोशिश की, लेकिन जितनी मात्रा में वहाँ पर माइग्रेंट लोग जो आ रहे थे उनको रेजिस्ट करना उनके बस की बात नहीं थी, जिसकी वजह से ये जो सारे माइग्रेंट लोग यहाँ पर आ गए उनके हाथ में एक बहुत ही बड़ा वास्ट एरिया लग गया, बाद में जो बना यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। तो एक बहुत ही बड़ा भूखंड उनके अंडर आता है, जिसकी वजह से इतने वास्ट भूखंड के अंदर मिलने वाले सारे नेचुरल रिसोर्सेस, वहाँ पर मिलने वाले सारे तरीके के धातु, सारे तरीके के कीमती चीज़ें जो कि ज़मीन से निकलती है, जैसे कि गोल्ड, डायमंड, ये सारे रिसोर्सेज जो हैं वो अमेरिका के हो गए, जिसकी वजह से वो पहले से ही ज़्यादा सधन हो गए। दोस्तों दूसरा इनका कारण बना इमिग्रेशन। जी हाँ, इमिग्रेशन वही जो वर्ल्ड वॉर टू के बाद हुआ था, क्योंकि वर्ल्ड वॉर टू के बाद लगभग पूरा जो यूरोप था वो बर्बाद हो चुका था। यूरोप के अंदर जो सारी कंट्रीज थी बिल्कुल बर्बाद हो चुकी थी। तो इसकी वजह से बहुत बड़ी मात्रा में यहाँ के लोग, यूरोप के लोग अमेरिका में चले गए, जहाँ पर उनके लिए सब कुछ ओपन था।
बिल्कुल जो सारी अपॉर्चुनिटीज़ थी वो उनके लिए ओपन थी। एक ऐसा एरिया था उनके लिए जो कि नेचुरली बहुत ज़्यादा संपन्न था, वहाँ पर काफ़ी सारे नेचुरल रिसोर्सेज थे और वहाँ पर जाकर आप खुलेआम अपना जो व्यवसाय है या जो भी बिजनेस आप करना चाहते हैं वो कर सकते हैं, वहाँ पर जाकर पैसा कमा सकते हैं। तो ये भी इनके जो है वो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन का भी एक कारण बना, क्योंकि वहाँ पर बिजनेस के लिए बहुत ही ज़्यादा पोषक माहौल बन चुका था। दोस्तों अगला कि जैसे मैंने पहले कहा कि यहाँ पर रिसोर्सेज की कोई कमी नहीं थी, तो यहाँ पर अच्छी फार्म लैंड थी, बिल्कुल थी। यहाँ पर यूरोप के साथ अच्छे संबंध थे इस देश के, बिल्कुल थे। यहाँ पर फ्री ट्रेड करने के लिए बिल्कुल आज़ादी दी जाती थी, बिल्कुल दी जाती थी। साथ ही साथ यहाँ के जो बने हुए प्रोडक्ट है वो बाहर के देशों में बेचे जा रहे थे क्या? तो बिल्कुल बेचे जा रहे थे। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो अमेरिका के बहुत ज़्यादा फेवर में काम कर गई, जिसकी वजह से भी उनके देश के अंदर बहुत ज़्यादा पैसा फ्लो होने लगा, जिसकी वजह से अमेरिका एक superpower के तौर पर उभरने लगा। दोस्तों अगला पॉइंट है कॉम्पिटिटर्स। तो कॉम्पिटिटर अमेरिका के तब के ज़माने में भी बहुत ज़्यादा नहीं थे और आज के ज़माने में भी नहीं है, क्योंकि तब अमेरिका के पास बहुत ही बड़ा भूखंड था, नीचे था उनका मैक्सिको और ऊपर था कनाडा। तो दोस्तों ये दोनों ही कंट्रीज़ ऐसी नहीं थी जो कि इतने बड़े अमेरिका देश को, यूएस को यानी कि यूनाइटेड स्टेट्स को अपोज कर सके। इन दोनों देशों के पास नेचुरल रिसोर्सेज कम थे और पावर भी कम थी, और वहीं पर यूएस के पास काफ़ी ज़्यादा पावर थी। और ये जो सारे दक्षिण के जो रीजन्स हैं वो अमेरिका ने अपने पावर के बलबूते ही मैक्सिको से लिए हैं, क्योंकि ये जो साउथर्न यूएस का जो पूरा पार्ट है उसमें से कई सारे कस्बे या कई सारे स्टेट्स जो हैं वो पहले मैक्सिको के पास हुआ करते थे, लेकिन बाद में यूएस ने उनके ऊपर दबाव डालकर ये सारी जो टेरिटरी है वो अपने अंदर ले ली। साथ ही साथ नॉर्थ में भी कनाडा को एक सीमा तक ही उन्होंने रखा, उसके बाद का पूरा इलाका जो है वो अमेरिका के अंडर आता था। तो इसकी वजह से भी ये एक बहुत बड़ा देश बन गया जिसे पूरे नॉर्थ अमेरिकन कॉन्टिनेंट में कोई चैलेंज नहीं कर सकता था। इसकी वजह से उनकी एक तरीके से मोनोपोली बन गई। तो दोस्तों अगला जो पॉइंट है जो इनके फेवर में काम कर गया यूएस के, वो था वॉर्स। तो आप कहेंगे कि वॉर किसी भी कंट्री के लिए अच्छा कैसे हो सकता है, ये हमेशा ही डिवास्टेटिंग ही होता है। लेकिन अमेरिका के लिए वॉर बहुत बढ़िया साबित हुआ, वो इसलिए क्योंकि वर्ल्ड वॉर वन के अंदर उन्होंने एक्टिवली अपने कॉन्टिनेंट से बाहर वाली लड़ाइयाँ लड़ी थी, जहाँ पर अमेरिका की बहुत बड़ी जीत हुई थी, जिसकी वजह से अमेरिका का दबदबा बन गया। अमेरिका से सब लोग डरने लगे, तो उनको कोई चैलेंज नहीं कर सकता था। और बाद में जब वर्ल्ड वॉर टू हुआ तब फिर से एक बार पूरा यूरोप जो था वो पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय हो चुका था, तो वो देश किसी भी तरीके के प्रोडक्ट बनाने की स्थिति में नहीं थे, कोई भी तरीके के गुड्स प्रोडक्ट्स वो बना नहीं सकते थे।
लेकिन वहीं पर अमेरिका के अंदर बहुत सारे ऐसे उन्होंने प्लांट्स लगा दिए थे या वहाँ पर इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन एक तरीके से हो गया था कि वहाँ पर बहुत ज़्यादा मात्रा में गुड्स तैयार होते थे, बाहर की कंट्रीज़ में एक्सपोर्ट किए जाते थे। और क्योंकि ये सारी कंट्रीज़ कुछ बना ही नहीं पाती थी क्योंकि उनकी इकोनॉमी पूरी तरीके से ब्रोकन थी, तो वो सारी चीज़ें जो है वो अमेरिका से ही खरीदते थे। तो वॉर का अमेरिका को दो तरफ से फ़ायदा हुआ कि एक तो उनका दबदबा बन गया और दूसरा जो था वो ये था कि इकोनॉमिकली भी ये कंट्री ज़्यादा स्ट्रांग हो गई क्योंकि उनके कंपटीशन में कोई था ही नहीं जो कि जो लगने वाले गुड्स है वो बना सके और उनको एक्सपोर्ट कर सके। तो ये कुछ मेन कारण बने जिसकी वजह से अमेरिका को आज हम superpower के तौर पर देखते हैं, वर्ल्ड पावर के तौर पर देखते हैं। ये लोग सबको कंट्रोल करते हैं, तो क्यों करते हैं? तो उनके बुनियाद में ही ये सारे जो फैक्टर है वो उनके फेवर में काम कर चुके थे, जिसकी वजह से ये पूरा देश जो है वो एक वर्ल्ड पावर के तौर पर उभर कर आया है। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें।